नमस्कार दोस्तों, आइए आज आधुनिक भारत का एक प्रमुख टॉपिक शुरू करते हैं, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की कुछ प्रमुख घटनाएं। तो आइए शुरू करते हैं। बारदोली सत्याग्रह। बारदोली सत्याग्रह जो था वो अक्टूबर 1928 में हुआ था और ये गुजरात में किसानों के कर वृद्धि के खिलाफ हुआ था, वहाँ की महिलाओं द्वारा शुरू किया गया था और गांधी जी के कहने पर सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में ये आंदोलन बारदोली में हुआ था और बारदोली की महिलाओं ने सरदार पटेल को सरदार की उपाधि दी थी, उसके बाद ही उन्हें सरदार पटेल कहा गया। लाहौर षड्यंत्र केस। लाहौर षड्यंत्र केस जो था वो 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, जिसमें भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली में बम फेंका गया था और इसी के ब्रिटिश सरकार के विरोध में बम फेंका गया था। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, इसमें इनको फांसी की सज़ा मिली थी। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जो था वो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, इसमें पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव रखा गया और इसी में यह लक्ष्य लिया गया था कि हम प्रत्येक वर्ष स्वाधीनता दिवस मनाएंगे। स्वाधीनता दिवस की घोषणा जो हुई थी वो 2 जनवरी 1930 को हुई। दो छब्बीस जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाने के रूप में घोषणा किया गया। नमक सत्याग्रह जो था वो गांधी जी द्वारा 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 तक किया गया। गांधी जी द्वारा साबरमती आश्रम से यह स्टार्ट करके दांडी मार्च में जाकर, डांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो था वो दांडी मार्च समाप्त होने के बाद, नमक यात्रा समाप्त होने के एक दिन बाद, यानी कि 5 अप्रैल को नमक यात्रा समाप्त हुआ और 6 अप्रैल 1930 से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। वो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 6 अप्रैल 1930 से। इसी तरह जब तक रिलेटेड करके याद नहीं करेंगे याद नहीं होता है। दांडी मार्च समाप्त हुआ 5 अप्रैल को और 6 अप्रैल से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ 1930 में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो था वो 12 नवंबर 1930 को हुआ था। प्रधानमंत्री जो थे उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित हुआ था और भारत के तरफ से जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर शामिल हुए थे। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन एक ऐसा सम्मेलन था जिसमें प्रधानमंत्री जो मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में हुआ था उसमें भारत से गांधी जी भी शामिल हुए थे। यह कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि गांधी जी किस अधिवेशन में शामिल हुए थे, किस गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए थे, तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए थे। वो सम्मेलन जो हुआ था वो 7 सितंबर 1931 को हुआ था। गांधी इरविन जो समझौता है वो 4 मार्च 1931 को हुआ था। इसे गांधी इरविन पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है या दिल्ली समझौता भी कहते हैं। गांधी इरविन समझौता को हम दिल्ली समझौता भी कहते हैं। महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के बीच यह हुआ था और सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित करने की घोषणा गांधी इरविन समझौता के, के बाद हुई थी।
जो कम्युनल अवार्ड है, सांप्रदायिक पंचाट जिसे कहते हैं, वो 16 अगस्त 1932 की इसकी घोषणा की गई। मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था दलितों।